सुप्रभात बच्चों, गूँगे कहानी में जो अभी तक आपको पढ़ा गया था उससे आगे का ये वीडियो है। तो उसमें आपको बताया गया था अंत में कि उसको जगह जगह नौकरी करके भाग जाने की आदत पड़ गई थी और चमेली सोचती थी कि जिस दिन उसने उसके सामने रोटी फेंकी थी, उसने उन रोटियों को उठा के खाया था, क्या उसने उसकी ममता को स्वीकार किया था या उस दिन भीग ली थी। अब उसके पश्चात कहानी की टेक्स्ट पे ध्यान देंगे। बसंता ने कसकर गूँगे को चपत जड़ दी। बसंता कौन था? चमेली का बेटा। बसंता ने खूब खींच के गूँगे को थप्पड़ मार दिया। गूँगे का हाथ उठा और न जाने क्यों अपने आप रुक गया। हाथ रुकने का कारण आप समझ गए होंगे कि वह अपनी मालकिन जो उसको रोटी देती थी, माँ के समान प्यार करती थी, उसके बच्चे के ऊपर वो हाथ नहीं उठा सकता था। तो उसने अपने क्रोध को शांत कर लिया। उसकी आंखों में पानी भर आया और वह रोने लगा। थप्पड़ लगने के बाद में वो भावुक हो गया और रोने लगा। शायद उसको अपने अनाथ होने पर ये विचार आया हो। उसका रुदन इतना कर्कश था कि चमेली को चूल्हा छोड़कर आना पड़ा। वो इतना दुखी मन से रो रहा था कि चमेली घर का जो चूल्हा था उसको छोड़ के खाना बनाती बनाती बीच में उठ के दौड़ी हुई आई। गूँगा उसे देखकर इशारों से कुछ समझाने लगा, इशारों से बताने लगा कि मुझे इसने मारा है। देर तक चमेली उससे पूछती रही। उसकी समझ में इतना ही आया कि खेलते खेलते बसंता ने उसे मार दिया। तो उसकी भाषा को समझना मुश्किल था, उसके इशारों को बड़ी मुश्किल से चमेली इतना ही समझ पाई कि बसंता ने यानी उसके बेटे ने उसको खेलते खेलते अचानक मार दिया। तो बसंता भी अपनी सफाई में कहता है, अम्मा यह मुझे मारना चाहता था, झूठ या सच पता नहीं। तो जैसे ही बसंता की बात सुनती है चमेली, तो क्योंकि अपना खुद का बेटा था इसलिए कहती है, अच्छा क्यों रे? चमेली ने गूँगे की ओर देखकर कहा गुस्से से, क्यों इसको मारता था तू? वह इस समय भी नहीं भूली कि गूँगा कुछ सुन नहीं सकता। तो उसने धीमे से पूछा और इस बात पर उसका ध्यान नहीं दिया कि धीमे से पूछने से फ़ायदा क्या, ये तो सुन ही नहीं पाएगा। लेकिन गूँगा भाव भंगिमा से भंगिमा से समझ गया गूँगा कि वो क्या पूछना चाहती है। उसने चमेली का हाथ पकड़ लिया। एक क्षण को चमेली को लगा जैसे उसी के पुत्र ने उस आज उसका हाथ पकड़ लिया था, यानी उसको गूँगे में अपना पुत्र नजर आया। एकाएक घृणा से उसने अपना हाथ छुड़ा लिया, झटका मार करके हाथ छुड़ा लिया। पुत्र के प्रति मंगल कामना ने उसे ऐसा करने को मजबूर किया, क्योंकि पुत्र पहले ही कह चुका था कि मुझे मारना चाहता था, तो अब उसने झटके से अपना हाथ उस गूँगे से छुड़ा लिया। अच्छा, ये वही हाथ है जो मेरे बेटे को मारना चाहता है।
कहीं उसका भी बेटा गूँगा होता तो वह ऐसे ही दुख उठाता। अब वो चमेली सोचती है कि अगर मेरे बेटे के साथ में ऐसा होता, वो बोल नहीं पाता, सुन नहीं पाता, गूँगे की तरह होता, तो मेरा बेटा भी जीवन में ऐसे ही कष्ट उठाता क्या? वह कुछ भी नहीं सोच सकी। एक बार फिर गूँगे के प्रति हृदय में ममता भर आई। माँ माँ तो थी वो, और गूँगे को प्यार भी करती थी, तो एक बार फिर उसके मन में गूँगे के प्रति प्यार उमड़ आया। वह लौटकर चूल्हे पर जा बैठी, अपने काम में लग गई, जिसमें अंदर आग थी। चूल्हे के अंदर आग जल रही थी, लेकिन उसी आग से वह सब पक रहा था जिससे सबसे भयानक आग बुझती है। कौन सी आग? पेट की आग। उसी आग से वो भोजन बनता है जिससे पेट की आग, जो दुनिया की सबसे दारुण आग है, वो बुझती है, जिसके कारण आदमी गुलाम हो जाता है। पेट की आग ही है जिसके कारण लोग एक दूसरे के यहाँ नौकरी करते हैं, मजदूरी करते हैं। उसे अनुभव हुआ कि गूँगे में बसंता से कहीं अधिक शारीरिक बल था, यानी गूँगा अनाथ था, लेकिन उसमें ताकत उसके सनाथ पुत्र से भी ज़्यादा थी। कभी भी गूँगे की भांति शक्ति से बसंता ने उसका हाथ नहीं पकड़ा था। बसंता ने, उसके पुत्र ने उसका हाथ कई बार पकड़ा, लेकिन उस हाथ में उतनी शक्ति नहीं थी जितने कि गूँगे के हाथ में ताकत थी। लेकिन फिर भी गूँगे ने अपना हाथ उठा, हाथ बसंता पर नहीं चलाया। चाहता तो वो बसंता को पीट सकता था जब बसंता ने उसको थप्पड़ मारा, लेकिन गूँगे ने उसको नहीं पीटा। वो इसलिए नहीं पीटा क्योंकि वो उसकी मालकिन का, जिसका वो बड़ा सम्मान करता था, उसका बेटा था। इसी से बसंता रोटी जल रही थी, झट से पलट दी। तो उसका ध्यान बसंता की ओर भी था, अपने बेटे की ओर और गूँगे की ओर भी था। तो इस बीच रोटी चूल्हे में जलने लगती है, उसने रोटी पलटी, वह पक रही थी। इसी से बसंता बसंता और गूँगा गूँगा है। और वो सोचती है कि यही तो फर्क है बसंता और गूँगे में। चमेली को विस्मय हुआ, गूँगा शायद यह समझता है कि बसंता मालिक का बेटा है, कि गूँगे में इतनी सेंस है, इतनी समझ है कि वो जानता है कि मैं इस पर हाथ नहीं उठा सकता बसंता पर, क्योंकि वो मेरी मालकिन का बेटा है, उस पर वह हाथ नहीं लगा सकता। मन ही मन थोड़ा विक्षोभ, थोड़ा विचलन मन में आया, किंतु पुत्र की ममता ने इस विषय पर चादर डाल दी। थोड़ी सी संवेदना उसकी गूँगे के साथ थी, लेकिन पुत्र मोह में चमेली केवल अपने पुत्र को ही महत्व देती है। फिर याद आया कि उसने उसका हाथ पकड़ा था, शायद इसलिए कि उसे बसंता को दंड ही देना चाहिए था। शायद वो हाथ पकड़ के ये कहना चाह रहा था कि बसंता ने मुझे मारा, कम से कम उसको आप कुछ कहो तो, यह उसको अधिकार है। किंतु वह तब समझ नहीं सकी और उसने सुना कि गूँगा कभी कभी कराह उठता है। चमेली उठकर बाहर गई, कुछ सोचकर रसोई में लौट आई और रात की बासी रोटी लेकर के निकली। उसने गूँगे को आवाज़ लगाई, गूँगे।
कान के न जाने किस पर्दे में कोई चेतना है कि गूँगा उसकी आवाज़ को कभी अनसुना नहीं कर सकता। तो वो देखो, गूँगा भी है, बहरा भी है, लेकिन जैसे ही वो आवाज़ लगाती है तो एकदम कोई शक्ति कार्य करती है और वो बहरा होते हुए भी उसको आवाज़ को उसकी पहचान लेता है और समझ लेता है, सुन लेता है। तो जैसे ही वो आवाज़ लगाती है गूँगे तो वो तुरंत आता है। उसकी आँखों में पानी भरा था, आँसू से भरी थी आँखें, जैसे उनमें एक शिकायत थी, पक्षपात के प्रति तिरस्कार की भावना थी। यानी वो उसकी आँखों में आँसू ज़ाहिर कर रहे थे कि आप बड़ा पक्षपात करती हो, अपने बेटे की आपने सुनी, मेरे हृदय का दुख नहीं सुना। चमेली को लगा कि लड़का बहुत तेज है, इसी से चमेली को अंदाज़ा हो गया कि इसका दिमाग बहुत तेज़ी से काम करता है। बरबस ही उसके होठों पर मुस्कान छा गई, कहा, ले खा ले, रोटी लाई हूँ तेरे लिए। गूँगा इस स्वर की, इस सब की उपेक्षा नहीं कर सकता था, क्योंकि वो जानता था कि इसमें इस शब्द में कितना प्यार है, उसके हृदय की कितनी ममता उसके प्रति है, और वो आँखों में आँसू लिए भी हंस पड़ता है। अगर उसका रोना एक अजीब दर्दनाक आवाज़ थी तो यह हंसना और कुछ नहीं, एक अचानक गुर्राहट सी चमेली के कानों में बज उठी। उस अमानवीय स्वर को सुनकर वह भीतर ही भीतर कांप उठी। यह उसने क्या किया? उसने एक पशु पाला था जिसके हृदय में मनुष्य की सी वेदना थी। तो जैसे ही वो हंसता है तो उसकी हँसी की आवाज़ ऐसी होती है जैसे किसी जानवर की भयंकर आवाज़ होती है। तो अचानक ही उसको महसूस होता है चमेली को, अरे ये तो मैंने घर में ही जानवर पाल लिया, ये इंसान नहीं हो सकता। तो बच्चों, इस अंक में इतना ही, धन्यवाद। अगले अंक के लिए प्रतीक्षा करें।